Hello everyone, welcome to my channel. तो आइए आज हम बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से संबंधित कुछ प्रश्नों को देखते हैं, जिसमें आज का आ, मेरा आज का टोटल थर्टी प्रश्न है। तो आइए हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, बाल विकास से क्या तात्पर्य है? बाल विकास से तात्पर्य है, क्या तात्पर्य है बाल विकास से? ऑप्शन दिया हुआ है, केवल बालकों का विकास होता है, केवल बालिकाओं का विकास होता है, बालक एवं बालिकाओं दोनों का विकास होता है, बच्चों के माता पिता की लालन पालन में रुचि का विकास होता है। तो नहीं, बालक बाल विकास से तात्पर्य है बालक एवं बालिकाओं दोनों का विकास होता है, चाहे वो बालक हो या बालिका हो, दोनों का विकास होगा, तो ये बाल विकास हुआ। देखिए दिया हुआ व्याख्या में बाल विकास के अंतर्गत अबोध बच्चों के लालन पालन एवं विकास का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है। इससे बालक एवं बालिका दोनों ही समाहित होता है। वैज्ञानिक अध्ययन में बालक बालिका दोनों रहता है, तो इस प्रकार से दोनों का विकास होता है। नेक्स्ट है, किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार सभी बालक जन्म के समय समान होते हैं? क्रो एवं क्रो के अनुसार, वाटसन, क्लार्क और विर्च के अनुसार, मैकडूगल के अनुसार। तो यहाँ होगा वाटसन के अनुसार। वाटसन के अनुसार सभी बालक जन्म के समय एक समान होते हैं। वाटसन का कथन है कि सभी बालक जन्म के समय एक समान होते हैं और अगर जिस प्रकार से बालक का वातावरण होता है वो उसका परवरिश किया जाता है, वातावरण मिलता है और जिस प्रकार से उसका परवरिश किया जाता है उस प्रकार से वो बालक का विकास होता है। तो ये वाटसन के अनुसार है कि बालक, सभी बालक जन्म के समय एक समान होते हैं। नेक्स्ट है, बालकों में राष्ट्रीयता के विकास हेतु शिक्षकों को क्या करना आवश्यक है? राष्ट्रीय वेशभूषा धारण करनी चाहिए, राष्ट्रीय कार्यक्रमों में भाग लेनी चाहिए, विद्यालय में राष्ट्रीय कार्यक्रमों को आयोजित करना चाहिए। यस, विद्यालय में राष्ट्रीय कार्यक्रमों को आयोजित करना चाहिए जिससे बालकों में राष्ट्रीयता का विकास होगा। तो ये आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, विकास इनका उत्पाद होता है अधिगम का, परिपक्वता का, अधिगम तथा परिपक्वता का अभ्यास का। तो विकास इनका अधिगम और परिपक्वता का विकास अधिगम और परिपक्वता का उत्पाद होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव है, बच्चे के मस्तिष्क बच्चे के मस्तिष्क का आकार किस आयु में लगभग परिपक्व हो जाता है? बच्चे का आयु, बच्चे के मस्तिष्क का आकार किस आयु में लगभग परिपक्व होता है? सिक्स वर्ष में, एट वर्ष में, नाइन वर्ष में, टेन वर्ष में। तो बच्चे का मस्तिष्क का आकार सिक्स छः वर्ष में छः वर्ष में उसका लगभग परिपक्व हो जाता है किसी भी बच्चे का मस्तिष्क का आकार। नेक्स्ट है, शिक्षा शास्त्र एक वैज्ञानिक प्रक्रिया है जिसमें शिक्षण कला का वैज्ञानिक दृष्टिकोण से निरूपण किया गया है। ऐसी विद्या जिसमें हर प्रकार की शिक्षण विधि का अध्ययन किया गया है, अध्यापक बनाने की कला है या सीखने सिखाने की कला है। तो शिक्षण क्रिया ऐसी विद्या है जिसमें हर प्रकार की शिक्षण विधि का अध्ययन किया जाता है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, मनोवैज्ञानिक का सिद्धांत नामक पुस्तक किस मनोवैज्ञानिक द्वारा लिखी गई गई है? तो थॉर्नडाइक, जेम्स डीवी, तो ये जेम्स द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन आवश्यक है उन सभी चीज उन से उन सभी के लिए जो किसी न किसी रूप से शिक्षण एवं प्रशिक्षण से जुड़े हैं, केवल शिक्षक बनने की योग्यता प्राप्त करने हेतु बच्चों में सुनिश्चित विकास के लिए, बच्चों के माता पिता के शिक्षा के लिए। तो शिक्षा मनोविज्ञान एक ऐसा वैज्ञानिक अध्ययन है जिसके द्वारा बच्चे को शिक्षण देने के लिए उसके मस्तिष्क की गहन क्षमता एवं अन्य सहयोगी तथ्यों की जानकारी मिलती है, जिसके लिए शिक्षण की प्रक्रिया सफल हो और प्रशिक्षु प्रशिक्षु को तथ्यों का सम्यक बोध हो जाए। तो ये आंसर हो जाएगा ये उन सभी के लिए जो किसी न किसी रूप से शिक्षण एवं प्रशिक्षण से जुड़े हैं। Next question, question number nine, निम्न में से कौन सी विधि व्यक्ति व्यक्तित्व मूल्यांकन की नहीं है? कौन सी विधि व्यक्तित्व मूल्यांकन की नहीं है? प्रश्नावली परीक्षण, ड्रा ए मैन सर्वे परीक्षण, प्रक्षेपण परीक्षण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सर्वे परीक्षण, व्यक्तित्व मूल्यांकन की विधि नहीं है। प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का पिता किसे कहा कहा जाता है? प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का पिता वुड को कहा जाता है। वुड को प्रयोग प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के पिता के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है, बच्चों का सबसे पहला शिक्षक कौन होता है? बच्चों का सबसे पहला शिक्षक कौन होता है? तो बच्चों का सबसे पहला शिक्षक माता पिता होता है और जन्म से लेकर बड़े होने तक किसी भी प्रकार के कार्य को करने की प्रक्रिया सिखाती है। यह दूध पीने से लेकर सोने, चलने, हंसने सभी रूप में इन्हें सिखाते हैं। तो ये हो जाएगा माता पिता।
माता सबसे पहले सबसे पहले माता, बच्चों का सबसे पहला शिक्षक माता होता है, यानी माँ ही होता है बच्चों का सबसे पहला शिक्षक। बच्चे को चलना सीखने के लिए सबसे पहले कौन सी प्रक्रिया अपनानी पड़ती है? उसे घुटनों के बल दौड़ाना सिखाना होता है, उसे दीवार के सहारे खड़ा करना होता है, उसे आश्रय देकर खड़ा करने के साहस प्रदान करने को चलना सिखा, चलना चलना सिखाना चाहिए, उसे पहिए वाली गाड़ी के सहारे चलना सिखाना चाहिए। तो उसको आश्रय देकर खड़ा होने का साहस प्रदान करके सिखाया जाना चाहिए, क्योंकि बच्चा शुरू शुरू में जब वो खड़ा करने, खड़ा होने की कोशिश करता है, चलने की कोशिश करता है तो वह बैलेंस नहीं ले पाता है और इस प्रकार से वह डर जाता है। तो उसे आश्रय दे करके अगर हम खड़ा करेंगे और उसको साहस प्रदान करेंगे तो वह आसानी से चलना सीख जाएगा या दौड़ना सीख जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोविज्ञान के अंतर्गत किस विचार को प्रथम बल की संज्ञा दी जाती है? मनोविज्ञान के अनुसार किस विचार का प्रथम बल का संज्ञा दी जाती है? तो मनोविज्ञान का मनोवैज्ञानिक विश्लेषण, मनोवैज्ञानिक विश्लेषण को मनोविज्ञान के प्रथम बल के नाम से भी जाना जाता है। माँ, बच्चा माँ का दूध पीकर क्या प्राप्त करता है? अपनी क्षुब्ध शांत करता है, पौष्टिक आहार एवं निरोगता प्राप्त करता है, प्यार प्राप्त करता है, नींद और स्वास्थ्य प्राप्त करता है। तो पौष्टिक आहार, बच्चे अपनी माँ को दूध पी करके पौष्टिक आहार एवं निरोगता प्राप्त करता है। इस प्रकार से माँ का दूध बच्चे के लिए सर्वोत्तम आहार होता है, सर्वोत्तम पौष्टिक आहार होता है, जो निरोगता को देने वाला तथा माँ के हृदय का स्पंदन होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक विकास व मानसिक विकास दोनों को, दोनों अन्योन्याश्रित है, यानी शारीरिक विकास और मानसिक विकास दोनों एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। तो क्यों ऐसा क्यों है? तो शारीरिक विकास का मानसिक विकास से कोई संबंध नहीं है, नहीं है। वाय के अनुसार शारीरिक वृद्धि होती है पर मानसिक विकास परि, परि, प्रशिक्षण से मिलता है, बिल्कुल भी नहीं। दोनों अलग अलग प्रक्रिया है, दोनों अलग अलग प्रक्रिया नहीं है। अगर शरीर स्वस्थ रहेगा तो मानसिक विकास भी उसी तरह से होगा। स्वस्थ शरीर अगर नहीं रहेगा तो मानसिक विकास भी उस पर, मानसिक विकास का प्रभाव, मानसिक विकास पर प्रभाव पड़ता है। शारीरिक अभिवृद्धि के साथ बच्चे का मस्तिष्क भी बढ़ता है तो उसे विकास की संभावनाएँ बढ़ती है। तो इस प्रकार से राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। शारीरिक विकास और मानसिक विकास दोनों अन्योन्याश्रित है, यानी दोनों एक दूसरे पर आश्रित होता है। क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन, बालक और बालक और बालिकाओं के विकास की दर अलग अलग होती है। बालक एवं बालिकाओं की विकास की दर अलग अलग होती है क्योंकि बालक एवं बालिकाओं का विकास की दर अलग अलग होती है क्योंकि दोनों का शरीर एवं मानसिक विकास प्रकृति प्रदत्त संरचना के अनुसार समानुपातिक ढंग से होता है। तो ये राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। बालक एवं बालिकाओं दोनों का शारीरिक संरचना प्रकृति ने उसकी आवश्यकता अनुसार बनाई है, फलतः दोनों का विकास शारीरिक या मानसिक उसी के अनुसार समानुपातिक ढंग से होता है। नेक्स्ट है, मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना सर्वप्रथम की गई थी। किसके द्वारा मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना की गई थी? इससे रिलेटेड हमने इससे पहले ऊपर में भी क्वेश्चन पढ़ा था कि प्रयोगशाला का पिता किसे कहा गया है, मनो मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला का। तो उसी प्रकार से क्वेश्चन को सेम क्वेश्चन है बट इसको चेंज करके दूसरे तरीके से दिया है। मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना सर्वप्रथम की गई थी, किनके द्वारा की गई थी? वुड, जेम्स, पावलोव, थॉर्नडाइक। किसके द्वारा की, की गई थी? तो मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना सर्वप्रथम वुड ने की थी। सर्वप्रथम वुड द्वारा मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना की गई थी। यदि बच्चे का मानसिक विकास उसके शरीर की तुलना में उम्र के अनुसार कम हो तो क्या करेंगे? यदि बच्चे का मानसिक विकास उसके शरीर की तुलना में, यानी उसका जितना शारीरिक विकास हुआ है उसके अनुसार से मानसिक विकास कम होता है तो उसे क्या करेंगे? थोड़ी कमी या अधिकता चिंताजनक नहीं होती क्योंकि प्राकृतिक व्यक्तिगत विभिन्नता स्वभाववश करती है। नहीं, गलत है। प्राकृतिक संतुलन बनाकर दूसरी बातें अधिक मात्रा में देती है, बिल्कुल भी नहीं। बच्चों का पारिवारिक परिवेश बदलने का प्रयास करेंगे। पारिवारिक परिवेश से शारीरिक और मानसिक विकास से ये हो, ये नहीं होगा। बच्चे का मनोवैज्ञानिक परीक्षण कराकर शारीरिक एवं मानसिक विकास की विसंगति दूर करने का प्रयास करेंगे। अगर बच्चे का शारीरिक और मानसिक विकास में विसंगति है, एक समान नहीं होता है, तो उसको मनोवैज्ञानिक परीक्षण कराएँगे और उसको एक समान करने की कोशिश करेंगे। तो प्रायः थोड़े बहुत अंतर के साथ उम्र एवं शरीर के समानुपातिक ढंग से बच्चों में मानसिक विकास कुछ अंतर के साथ एक जैसा होता है। फलतः कुछ बच्चे तेजी से तो कुछ धीमे से सीखते हैं, परंतु विसंगति अधिक होने पर मनोवैज्ञानिक परीक्षण करवाकर उसे उसको मनोवैज्ञानिक परीक्षण कराकर उसे जो विसंगति है उसे दूर करने, दूर करेंगे। नेक्स्ट है, भारत में प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला कहाँ स्थापित की गई थी?
भारत में प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला कलकत्ता में कलकत्ता में स्थापित की गई थी। भारत में प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना कलकत्ता में की गई थी। नेक्स्ट है, बच्चों की शारीरिक अभिवृद्धि व मानसिक विकास के कारण उनके अंदर होने वाले पूर्ण परिवर्तनों को, को क्या होता है? पूर्ण परिवर्तन लुप्त हो जाते हैं, उनका संज्ञान बना रहता है और जीवन में फिर से उनका आगमन नहीं होता। यह ध्यान देने के लिए आवश्यक बात नहीं है। ध्यान देने के लिए बिल्कुल आवश्यक बात है, जीवन में फिर से उनका आगमन होता है, उनका संज्ञान बना रहता है, तो उनका संज्ञान बना नहीं रहता है। तो राइट आंसर हो जाएगा पूर्व परिवर्तन लुप्त हो जाते हैं। बच्चों की शारीरिक अभिवृद्धि व मानसिक विकास के कारण उनके अंदर होने वाले पूर्व परिवर्तनों का लुप्त हो जाता है। पूर्व परिवर्तन तो पूर्व परिवर्तन का स्थान नए परिवर्तन द्वारा ले लिया जाता है, मतलब पूर्व परिवर्तन का स्थान नए परिवर्तन ले लेता है। तो इस प्रकार से पूर्व परिवर्तन लुप्त हो जाता है। नेक्स्ट है, विकास प्रक्रिया के संदर्भ में मैकडूगल ने व्यक्तित्व का विश्लेषण प्रस्तुत किया, मूल प्रवृत्तियात्मक व्यवहार को संश्लेषित किया, शारीरिक विकास का संश्लेषण किया, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मूल प्रवृत्तियात्मक व्यवहार को विश्लेषण किया था विकास प्रक्रिया के संदर्भ में मैकडूगल। मैकडूगल ने मूल प्रवृत्तियात्मक व्यवहार को विश्लेषण किया था। नेक्स्ट, यदि कोई बच्चा अपनी वय के प्रतिकूल आचरण करते हुए विलक्षण प्रदर्शन करे तो यह किसका प्रभाव होगा? माता पिता के गुणसूत्रों का, पारिवारिक परिवेश के लालन पालन का, अत्यधिक वृद्धि गुणांक के प्रभाव से विलक्षण में बुद्धि प्रकृति प्रदत्त होती है, असमान बच्चा माना जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अत्यधिक बुद्धि गुणांक के प्रभाव से विलक्षण बुद्धि प्रकृति प्रदत्त होती है। ऐसी प्रति, प्रतिभाशाली जीनियस कहलाते हैं। इस प्रकार के बच्चे जीनियस कहलाते हैं, प्रतिभाशाली बच्चे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिल्टन की यह यह युक्ति, मिल्टन की यह युक्ति कि बचपन की विकास प्रक्रिया मनुष्य के भावी जीवन का उसी प्रकार आभास देती है जैसे सुबह पूरे दिन की स्थिति का संज्ञान देते हैं, देती है का तात्पर्य। मिल्टन की यह उक्ति कि बचपन की विकास प्रक्रिया मनुष्य के भावी जीवन को उसी प्रकार आभास देती है जिस प्रकार सुबह पूरे दिन की स्थिति का संज्ञान देती है। तो बचपन में विकास करने वाला बच्चा बड़ा होकर अच्छा बनता है। परिस्थितियों मनुष्य को बनाती है, बचपन भविष्य का संकेत मात्र है। प्रारंभिक जीवन के गुण, परिस्थितियाँ एवं पर्यावरण भावी जीवन की गति निर्धारित करते हैं। बोलता है मिल्टन की यह उक्ति कि बचपन की विकास की प्रक्रिया मनुष्य के भावी जीवन का उसी प्रकार आभास दिलाती है जिस प्रकार से सुबह सुबह का समय जो होता है वो पूरे दिन के स्थिति का संज्ञान देती है, ठीक उसी प्रकार से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कि प्रारंभिक जीवन के गुण, जो जो शुरुआत में जीवन का गुण होता है, परिस्थितियाँ एवं पर्यावरण भावी जीवन के लिए आगे वाला, आगे समय में आने वाले जीवन के लिए जीवन की गति निर्धारित करता है प्रारंभिक जीवन के गुण। तो इस प्रकार से राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, भारत में प्रथम मनोविज्ञान प्रयोगशाला की स्थापना की थी। प्रथम मनोविज्ञान प्रथम मनोविज्ञान प्रयोगशाला की स्थापना किसने की थी? A N Sen Gupta, B C B C S Bose, A N Chatterjee ने, बी एन बनर्जी ने। तो ए एन सेन गुप्ता ने प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला स्थापित किया था। तो इस प्रकार से राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, समाजीकरण करने वाली सर्वप्रथम संस्था है घर, मंदिर, विद्यालय, मित्र मंडली। तो समाजीकरण करने वाली सबसे पहले सर्वप्रथम जो हमारी संस्था है वो घर है। घर से ही समाजीकरण का समाजीकरण का विकास होता है। तो इस प्रकार से घर होगा, इसका राइट आंसर घर होगा, ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट है, तीन वर्ष या इससे ऊपर की उम्र के बच्चे को सिखाने के लिए कौन सी विधि सर्वाधिक उपयोगी है? विधियां तो बहुत सारा होता है, लेकिन पूछ रहा है सर्वाधिक, तो सर्वाधिक विधि हो जाएगा पुस्तक में बने चित्रों की पहचान करा के, भौतिक रूप से उस प्रकार की वस्तुओं को दिखाकर, मॉडल पद्धति द्वारा बच्चों को उन चीज़ों को प्रदर्शन करके, परिवेश में उपलब्ध सामग्री द्वारा खेल खेल में सिखाना। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, परिवेश में उपलब्ध सामग्री द्वारा खेल खेल में सिखाना। अगर हम बच्चे को खेल खेल में सिखाएंगे, तीन साल का बच्चा है, तीन वर्ष या उससे ऊपर की उम्र के बच्चों को सिखाने के लिए सबसे अच्छा विधि होगा खेल खेल में सिखाना, और उपलब्ध सामग्री के द्वारा उसको उपलब्ध सामग्री को उपलब्ध कराएंगे, उसको खेल खेल के द्वारा सिखाएंगे, तो सबसे सर्वोत्तम विधि होगा। नेक्स्ट है, थॉर्नडाइक ने बुद्धि की प्रकृति के संदर्भ में कौन सा सिद्धांत प्रस्तुत किया गया किया था? तो थॉर्नडाइक थॉर्नडाइक के द्वारा कौन सा सिद्धांत दिया गया था? एक शक्ति सिद्धांत, विधिक शक्ति सिद्धांत, बहुशक्ति सिद्धांत, द्विशक्ति सिद्धांत। तो थॉर्नडाइक के द्वारा बहुशक्ति सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, बहुशक्ति सिद्धांत का थॉर्नडाइक ने दिया था।
नेक्स्ट है, शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और संवेगात्मक विकास किस अवस्था में पूर्णता पर पहुँचता है? सामाजिक, मानसिक और संवेगात्मक विकास किस अवस्था में? तो किशोरावस्था में किशोरावस्था में पूर्णता पर पहुँच जाता है, सर्वोच्च शिखर पर पहुँच जाता है मानसिक और सामाजिक और शारीरिक और संवेगात्मक विकास। तो किशोरावस्था में बच्चों को कार्टूनों द्वारा सिखाए जाने में आसानी क्यों महसूस होती है? बच्चों के अंतर्गत सृजनात्मक क्षमता विकसित होती है। बच्चा कार्टून के उछलने, बोलने एवं कार्य करने को चित्र को देखकर अपने से तादात्म्य में महसूस करता है, अतः जल्दी सीखता है। कार्टून मज़ेदार होता है। कार्टून में प्रयुक्त चित्र बच्चों को बहुत पसंद है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बच्चा कार्टून के उछलने, बोलने एवं कार्य करने को चित्र में देखकर वह उसको अनुकरण करता है। जिस तरह से वो उछलता है, कूदता है और बोलता है, तो उस प्रकार से जब उसको देखता है चित्र में तो वह अनुकरण करके और वह जल्दी से सीख लेता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, बच्चों को ड्राइंग बच्चों को ड्राइंग तथा पेंटिंग कलरिंग से सीखने में क्यों आसानी होती है? बच्चों को ड्राइंग कलरिंग सीखने में आसानी इसलिए होती है क्योंकि ड्राइंग, पेंटिंग, कलरिंग बच्चा अपनी कल्पना के अनुसार बनाता है, अतः उसकी समझ में ऐसी बातें ज़्यादा आसानी से आता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। बच्चा कोई भी अगर ड्राइंग करता है, उसमें पेंटिंग करता है या कलरिंग करता है, तो वो कल्पना के अनुसार करता है। तो अपने अंदर जो वो कल्पना करता है उसको ही बाहर पेज पे, कॉपी पे दर्शाता है। तो इस प्रकार से बच्चा आसानी से सीख जाता है। तो ये थे हमारे आज के थर्टी क्वेश्चन बाल विकास से संबंधित। तो thank you. Video को शेयर करें, लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें।